नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सत्यव्रत। आज मैं इस वीडियो में लेकर आया हूं देशभक्ति गाना, स्कूल में gane wala gana। अगर आप स्कूल में पढ़ते हैं तो मेरे इस लिखे हुए गाने को 15 अगस्त और 26 जनवरी में गाइए बिल्कुल फ्री, ठीक है। तो चलिए मैं इस गाने को गाकर आपको बता दूं किस प्रकार से गाना पड़ेगा इस देशभक्ति गीत को, और इसमें मैं आपको बता दूंगा कि कौन सा लाइन कितनी बार गाना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बस छोटी सी रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन घंटी दबाइए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मुखड़ा में लिखा गया, हम अपनी मिट्टी से इतना प्रेम करते हैं, इसके लिए जान देने को हमेशा रेडी रहते हैं। तो पहला और दूसरा लाइन मिला के दो दो बार गाना पड़ेगा। चलिए गाते हैं। हम अपने मिट्टी से इतना प्रेम करते हैं, हम अपने मिट्टी से इतना प्रेम करते हैं, इसके लिए जान देने को हमेशा रेडी रहते हैं, इसके लिए जान देने को हमेशा रेडी रहते हैं। दोस्तों पहले अंतरे में लिखा गया है, हमने इसी मिट्टी पर जन्म लिया, बड़ा हुआ, खेला कूदा, पढ़ा लिखा। यहाँ तक दो बार गाना पड़ेगा। हम अपने तिरंगे से इतना प्रेम करते हैं, इस लाइन को दो बार गाना पड़ेगा, इसके लिए जान देने को हमेशा रेडी रहते हैं। लास्ट लाइन भी दो बार गाना पड़ेगा। तो अगर आप स्कूल में पढ़ते हैं तो मेरे इस लिखे हुए गाने को आप ज़रूर स्कूल में गाइएगा, ठीक है। जब भी आपको अवसर मिलता है या 15 अगस्त और 26 जनवरी में तो ज़रूर अवसर मिलता है, ठीक है, गाने के लिए, तो ज़रूर गाइएगा, ठीक है। तो चलिए अब मैं इसे गा कर सुना दूँ किस प्रकार से गाना पड़ेगा। हमने इसी मिट्टी पर जन्म लिया, बड़ा हुआ, खेला कूदा, पढ़ा लिखा। हमने इसी मिट्टी पर जन्म लिया, बड़ा हुआ, खेला कूदा, पढ़ा लिखा। हम अपने तिरंगे से इतना प्रेम करते हैं, हम अपने तिरंगे से इतना प्रेम करते हैं, इसके लिए जान देने को हमेशा रेडी रहते हैं, इसके लिए जान देने को हमेशा रेडी रहते हैं। चलिए दोस्तों लास्ट अंतर की तरफ बढ़ते हैं। अगर आपको कोई भी गाना लिखवाना हो तो तुरंत हमारे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों लास्ट अंतरे में लिखा गया, मेरे देश की मिट्टी सोना सोना, मेरे मिट्टी जैसा कोई और ना होना। यहाँ तक दो बार गाना पड़ेगा। हम अपने देश, हम अपने देश से इतना प्रेम करते हैं, इसके लिए जान देने को हमेशा रेडी रहते हैं। नीचे की दोनों लाइन को भी दो दो बार गाना पड़ेगा। पहले अंतरे की जैसा दूसरा भी अंतरा गाया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों बच्चों, जो अगर आप स्कूल में पढ़ते हैं तो मेरे इस लिखे हुए गाने को आप ज़रूर स्कूल में गाइए। मेरे देश की मिट्टी सोना सोना, मेरे मिट्टी जैसा कोई और ना होना, मेरे देश की मिट्टी सोना सोना, मेरे मिट्टी जैसा कोई और ना होना। हम अपने देश से इतना प्रेम करते हैं, हम अपने देश से इतना प्रेम करते हैं, इसके लिए जान देने को हमेशा रेडी रहते हैं, इसके लिए जान देने को हमेशा रेडी रहते हैं। तो दोस्तों आप लोगों ने ये गाना सुना, आपको मैंने समझाया इसमें किस प्रकार से आपको गाना पड़ेगा, ठीक है। तो आप स्कूल में ज़रूर गाइएगा।